NeFeroN की तरफ से एक बिल्ड आया हुआ है Redmi Note 5 Pro के लिए, आज उसी का Review करने वाला हूँ। और ये बिल्ड है जो कि पोर्ट किया गया है Nokia 3.4 से, और Nokia 3.4 का आपको यहाँ पे बूट एनिमेशन भी देखने को मिलेगा, साथ साथ साउंड जो आपको मिलते हैं इसके अंदर नोटिफिकेशन हो या रिंगटोन हो आपको नोकिया वाले ही देखने को मिलेंगे। और ये वन ओ एस Android 11 जो कि पोर्ट रोम है बेस्ड ऑन Nokia 3.4। तो देखते हैं अब यहाँ पे क्या कुछ हमें मिलता है, क्योंकि यहाँ पे नोकिया जो कि 3.4 के भी फीचर्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे कौन कौन से वर्किंग है कौन कौन से नहीं है उन सभी के बारे में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ, और कैसे इंस्टॉल करना है, क्या कुछ इसके अंदर मिलता है, सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। कंप्लीट Review है और इंस्टॉलेशन है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि ये एंड्रॉयड वर्जन 11 के साथ आता है, सिक्योरिटी पैच आपको 5 अगस्त 2021 की मिल जाएगी और 1 अगस्त 2021 का system update, Google Play system update मिलता है। कर्नल इसके अंदर आपको 4.19 बेस्ड मिलता है, यानी कि आपको सेम कर्नल ही फ्लश करना पड़ेगा, 4.1 बेस्ड ही, 4.4 वाले फ्लश मत करना, क्योंकि ये 4.19 बेस्ड कर्नल इसके अंदर आता है। और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन तो देख ही सकते हो, सभी के बारे में हम बात करेंगे क्या कुछ वर्किंग है क्या नहीं। और यहाँ पे आपका जो स्टेटस बार है कुछ इस तरीके से मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे वन ओ एस स्टॉक एंड्रॉइड है, तो यहाँ पे आपका जो है ज़्यादा कुछ टॉगल तो नहीं मिलता है, तो ये सभी मिल जाएंगे। और थ्री डॉट पे आपको रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है। अब बात करें यहाँ पे वाईफाई प्लस हॉटस्पॉट की, तो ये आपका वर्किंग है। बस आपको यहाँ पे इनेबल करके दिखा दूँ तो जैसे हॉटस्पॉट इनेबल किया, वाईफाई ये बंद हो गया। तब इसमें करना क्या है आपको कि हॉटस्पॉट पहले ऑन करना है, उसके बाद वाईफाई को ऑन करना है। अगर आपका वाईफाई पहले से ऑन है, हॉटस्पॉट ऑन करते हो वाईफाई बंद हो जाता है, तो हॉटस्पॉट ऑन रहने देना है, वाईफाई को दोबारा ओपन करना है, ऑन करना है, तो आपका ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप यूज़ कर पाओगे, तो आपका जो है ये काम करने लग जाएगा। आप देख सकते हो wifi plus hotspot same time पे काम करता है। बस इस तरीके से आपको ये यूज़ करना है। और यहाँ पे आपका जो वॉल्यूम पैनल है ये आपका कुछ इस तरीके से वॉल्यूम पैनल इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और आपका जो पावर मेन्यू इसके अंदर में पावर जो कि ऑफ मिल जाएगा, रिस्टार्ट का इसके अंदर आपको एडवांस रिस्टार्ट देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे आपका जो ऐप ओपनिंग है, हालांकि ऐप ओपनिंग के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, एनिमेशन लैग भी नहीं अच्छे से ओपन हो ही रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसके अंदर हमें दिक्कत फिलहाल ऐसी कोई नहीं मिलती है। और अगर हम बात करें रिसेंट की, तो रिसेंट में आपको सेलेक्ट मिलता है, लेकिन ये काम नहीं करता, तो इसका भी बग आपको देखने को मिल जाएगा। स्क्रीनशॉट के अंदर आपको शेयर एंड एडिट का मिलता है, आपको इसके अंदर थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट देखने को नहीं मिलने वाला है, ना ही स्क्रॉल जो कि लॉन्ग स्क्रीनशॉट वो भी नहीं मिलता है। साइड में आपको क्लियर ऑल मिल जाएगा। कॉलिंग यूआई आप देख ही सकते हो, लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 जैसा देखने को मिल रहा है यहाँ पे, जो कि डायलर है। लेकिन अगर हम बात करें कॉलिंग की तो वोल्टी काम करता है, लेकिन वीडियो कॉल का बग रहेगा। ऐप के थ्रू आप वीडियो कॉलिंग कर पाओगे। और इसके अंदर Bluetooth audio media and calling पे काम करता है। और Call Recording का भी बग आपको इसके अंदर मिलेगा, तो Call Recording में भी आपको प्रॉब्लम होगी। बाकी यहाँ पे आपको क्या कुछ मिलता हो आपको बता दिया कॉलिंग में। अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो कि इसका कैमरा है, तो कैमरा आपको कैमरा गो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर मिल जाता है। और आप यहाँ पे जी कैम इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो आराम से, यहाँ पे दिक्कत आपको नहीं मिलेगा, आप इसे यूज़ कर पाओगे इसके अंदर में। और साथ साथ आपका जो ओके गूगल है गूगल के अंदर वो भी आपका बिल्कुल वर्किंग है इसके अंदर में।
और यहाँ पे जैसे कि आपका एफएम मिल जाता है, नोकिया वाला ही, ये भी बिल्कुल वर्किंग है, बस आपको ईयरफोन लगाना है, स्कैन करना है, उसके बाद आप यूज़ कर पाओगे इसको भी। इसके अंदर में ये आपका बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके नेक्स्ट जो कि आपका इसका जो कि एक माई फ़ोन देखने को मिल जाता है ऐप इसके अंदर में, तो ये देखने को मिल जाता है। हालांकि ये हमारे उतना ज़्यादा कुछ खास काम नहीं है, फिलहाल हमारा काम तो नहीं इसका, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपका गूगल फ़ोटो की अगर मैं बात करूँ तो गूगल फ़ोटो के अंदर आपको नॉर्मल ही मिलने वाला है, अनलिमिटेड स्टोरेज इसके अंदर नहीं मिलता है। और एक चीज़ और आपको बता दूं, इसके अंदर जो यूट्यूब मिलता है वो आपको यूट्यूब वेस्ट मिलता है, बस मैं यूट्यूब को प्ले स्टोर से अपडेट कर दी इसलिए नॉर्मल हो गया, बाकी यूट्यूब वेस्ट आपको प्री इंस्टॉल मिलता है। बाकी आपका पिक्सल लॉन्चर मिलेगा इसके अंदर में। और यहाँ पे आपका जो प्ले स्टोर है ये फिलहाल आपको सर्टिफाइड नहीं मिलता है, तो इसके लिए आपको रूट करके सर्टिफाइड करना पड़ेगा, जिसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी और आई बटन पे मैजिक ऑल प्रॉब्लम वाली, तो एक बार वो वीडियो कंप्लीट देख लें तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। और इसके अंदर MTP का भी प्रॉब्लम आएगा, MTP file transfer का जो आप अगर करते हो पीसी से तो उसके अंदर आपको दिक्कत होगी पीसी वाले में, बाकी रिकवरी से आप चाहो तो कर सकते हो, बाकी ऐसी दिक्कत आपको आएगी। और यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर वाईफाई प्लस हॉटस्पॉट आपका काम करता है, जो कि ऑलरेडी आपको बता दिया किस तरीके से काम करता है ये। और अगर कनेक्टेड डिवाइस में जाते हो तो इसके अंदर आपका जो है कनेक्शन के अंदर Cast मिलता है, लेकिन Cast का बग रहेगा। और ऐप एंड नोटिफिकेशन में जैसे कि डिफ़ॉल्ट ऐप आपका पिक्सल लॉन्चर, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। और यहाँ पे बैटरी के अंदर आपको बैटरी सेवर देखने को मिल जाता है और साथ साथ आपका एडिप्टिव बैटरी मिल जाता है और यहीं पे आपको बैटरी परसेंटेज भी मिल जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ बैटरी की तो जैसे कि टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे जो है वीडियो प्ले किया तो सिक्सटी फाइव परसेंट बैटरी बची। अगर मैं बताऊँ उस तरीके से टू आवर फुल ब्राइटनेस वाले से उसके हिसाब से, तो यहाँ पे आपका 51 या 52 परसेंट करीब बैटरी बचता है टू आवर फुल ब्राइटनेस अगर मैं प्ले करता, यानी कि आपको बैटरी बैकअप इसके अंदर कम मिलने वाली है, साथ साथ थोड़ी सी बैटरी ड्रेनिंग इशू भी आपको मिलने वाली है यहाँ पे। और अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो कि डिस्प्ले है, तो डिस्प्ले के अंदर क्या कुछ हमें मिलता है, तो यहाँ पे आपका डार्क थीम बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है और इसके अंदर जो नाइट लाइट दिया गया है बाहर में ये भी बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करता है, तो आप इसका भी यूज़ कर पाओगे। और ऑटो ब्राइटनेस भी यूज़ कर पाओगे। वॉलपेपर के अंदर जैसे कि स्टाइल एंड वॉलपेपर्स मिलता है, तो यहाँ पे आपका वॉलपेपर डिफॉल्ट जो कि इसके अंदर ये सारी चीज़ें मिल जाएगी, डिफॉल्ट सेट ही कर रखा हूँ, सेट है और ग्रिड मिल जाएगा। और यहाँ पे आपका वाइट बैलेंस के लिए भी दिया गया है, यहाँ पे आप जो है कलर्स यहाँ पे टेम्परेचर जो कि सेलेक्ट कर पाओगे, इस तरीके से एडजस्ट करने के लिए आपको मिल जाएगा ये चीज़। और नीचे आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे रोटेशन जो कि अच्छे से काम कर रहा है और साथ साथ मिल जाता है लॉक स्क्रीन जिसमें आपका double tap to check phone है। हालांकि double tap to check phone इसके अंदर ये काम नहीं करता है, आपका डबल टैप टू बैक जो है वही नॉर्मल काम करता है, double tap to check phone जो है काम नहीं करता है, डबल टैप टू बैक बाकी आपका इसका काम करता है। और बाकी बैक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन मिल जाता है, बाहर आपका डबल टैप टू बैक है जिसके बारे में भी बताया कि वर्किंग है। और साउंड के अंदर भी आपका यहाँ पे मीडिया जैसे कि मिल जाएगा, अदर साउंड एंड वाइब्रेशन की पूरी सेटिंग्स आपको मिल जाती है यहाँ पे। और साउंड इसके अंदर जैसे कि आपको बताया था नोकिया वाले ही मिलेंगे। एंड सिक्योरिटी के अंदर आपका फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक देखने को मिल जाता है, जिसमें पैटर्न साइज तो नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे फिंगरप्रिंट किस तरीके से काम करता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, हल्का सा डिले मिलता है। वहीं फेस अनलॉक भी दिखा दूँ, फेस अनलॉक जो है किस तरीके से काम कर रहा है।
हालांकि फेस अनलॉक के अंदर ऐसी कोई दिक्कत नहीं, फेस अनलॉक अच्छे से काम करे प्रॉपर यहाँ पे, बस फिंगरप्रिंट में हल्का सा डिले हो भी, काफ़ी ज़्यादा नहीं, हल्का सा है। और आपका जो स्क्रीन लॉक सेटिंग्स है नॉर्मली रहेगा। आपका जो फेस अनलॉक है वो भी आपको बिल्कुल नॉर्मल सा ही मिल जाता है। लाइवनेस डिटेक्शन ये सारी चीज़ें आपको मिलती है इसके अंदर में, तो आपको नॉर्मल सा फेस अनलॉक जो है सेटिंग्स मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे बैक करके चलते हैं तो यहाँ पे डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट आपको मिल जाएगा इसके अंदर में, सारी एक्टिविटीज़ नोटिफिकेशन ये सारी चीज़ जो है आप चेक कर पाओगे यहाँ पे, तो ये चीज़ आपको मिल जाता है। वहीं अगर हम चलते हैं सिस्टम के अंदर में तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है जेस्चर, जिसमें आपका Swipe Fingerprint नोटिफिकेशन ये काम नहीं करता है और यहाँ पे आपका रिंगिंग मिल जाता है और आपका ये हो गया सिस्टम नेविगेशन, ये तो फिलहाल नॉर्मल आपका काम करता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। थ्री बटन नेविगेशन भी आपका अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो होम बटन पे पिक्सल एनिमेशन में मिल जाता है और यहाँ पे जैसे कि एक सर्कल सब बना हुआ है, यहाँ पे इफेक्ट आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। तो ये आपका सिस्टम नेविगेशन हो गया, यहाँ पे थ्री बटन नेविगेशन बटन जो कि अच्छे से काम कर रहे थे, इनमें दिक्कत फिलहाल नहीं है। और बाहर आपको मिल जाता है यहाँ पे रिजेक्ट कॉल वाला, जो कि ये बिल्कुल आपका वर्किंग है, यहाँ पे ये आपका काम कर रहा है। और आपका जो म्यूट टू पिकअप है ये भी आपका काम कर रहा है, ये भी आपको बिल्कुल वर्किंग मिल जाएगा इसके अंदर में। आपका Double Tap To Check Phone जो कि काम नहीं करता, Google Assistant Button वाला काम नहीं करता, बाकी ओके गूगल तो आपका काम करता है इसके अंदर में। और आपका यहाँ पे पावर मेन्यू जो कि नॉर्मल आपको देखने को मिल जाता है। और बाहर आपका जैसे कि यहाँ पे सर्टिफिकेशन के अंदर तो फिलहाल कुछ नहीं मिलता, बाकी आपका सिस्टम अपडेट मिल जाता है यहाँ पे, जो कि ये भी हमारे काम का नहीं है। और अब हम यहाँ पे चलते हैं फिलहाल एन टू टू स्कोर की तरफ, तो आपको यहाँ पे one lakh forty seven thousand fifty five का जो है एन टू टू स्कोर देखने को इसके अंदर में मिलने वाला है। अब बात करें इंस्टॉलेशन की, तो सबसे पहले आपको डाउनलोड कैसे करना है, किस तरीके की वेबसाइट आपको मिलेगी, लिंक पे आप आओगे सिंपली क्लिक करके। उसके बाद आपको नीचे आना और यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी सारी लिंक्स आपको मिल जाएगी पिक्सल फोर ए फाइव ए की भी। तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है कि Nokia 3.4 और क्योंकि इस तरीके से बता रहा हूँ क्योंकि बाई चांस कभी मान लो ये जो है नीचे लिंक चला जाए लेटेस्ट जब आएगा, तो अगर आप इसे करना चाहो तो यहाँ पे आप नेम देख लेना सिंपली, और इस पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको इस तरीके से 0.04 देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप क्लिक कर देना, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और वापस आ जाते हैं इतने पे ही। तो सिंपली क्लिक किया करो, वो जो है यूआरएल का साइज़ होता है, तो इसलिए यहाँ पे आप अंदर देखोगे तो आप जो है ये जो है ओरिजिनल साइज़ आपको मिल जाता है, जो कि गूगल ड्राइव पे आपको मिलता है। तो उसके बाद डाउनलोड करने के बाद आप जो है यहाँ पे देखोगे ये डाउनलोड हो चुका है, मैं डाउनलोड कर रखा हूँ ऑलरेडी। उसके बाद आपको चलना अपनी रिकवरी के अंदर में, जो भी आप रिकवरी यूज़ कर रहे हो लेटेस्ट यूज़ करना। रिकवरी पे आने के बाद आपको सिंपली वाइप पे जाना और यहाँ पे Dalvik cache system vendor data, इन पांचों ऑप्शन को जो है आपको सिंपली यहाँ पे स्वाइप टू वाइप जो है कर देना यहाँ पे इस तरीके से, ये आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जाना है अपने इंस्टॉल में और अपने फोल्डर में जहाँ भी आप रोम रखे हो उस फोल्डर में जा करके सिंपली रोम को सेलेक्ट करके फ्लश कर देना, थोड़ी देर वेट करना है। रोम आपका जब यहाँ पे फ्लश हो जाए तो सिंपली आपको इसको जो है यहाँ पे वाइप कैच कर देना है। और इस तरीके जो है वाइप कैच करने के बाद आपको सिंपली रिबूट सिस्टम पे क्लिक करके रिबूट कर लेना है। और ये रोम जो है इनक्रिप्टेड नहीं है। और यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से बूट लोगो आएगा गूगल का।
उसके बाद Android One और आपका जो नोकिया का यहाँ पे बूट एनिमेशन है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ी देर बाद आपका जो है यहाँ पे बूट एनिमेशन आ जाएगा कुछ इस तरीके से। तो ये जो है आपका नोकिया का बूट एनिमेशन आ जाएगा और पाँच से दस मिनट आपको यहाँ पे वेट करना है, तो वेट कर लेना आप इसके अंदर में। और यहाँ पे आपका जब फ़ोन ऑन होगा तो एक चीज़ और बता दूँ कि डिस्प्ले साइज़ काफ़ी छोटा सा रहने वाला आप देख सकते हो यहाँ पे। तो सिंपली आप यहाँ पे सेटअप कंप्लीट कर लेना, आगे मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से साइज़ को बड़ा करना है। तो आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन ये सब मिल जाते हैं और साइज़ काफ़ी छोटा है। तो सिंपली सेटिंग में जा करके आपको डिस्प्ले के अंदर में जाना है और यहाँ पे डिस्प्ले साइज़ आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली डिस्प्ले साइज़ पे जाके इसको बिल्कुल फुल पे कर देना है, बिल्कुल लार्ज जो होता है उस पर ले जाके सिंपली आपको कर देना है यहाँ पे लार्जेस्ट बिल्कुल। तो आपका ये जो है बिल्कुल आपका नॉर्मल साइज़ पे आ जाएगा। आप देखोगे यहाँ पे तो ये आपका आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो है आ गया और डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन भी आप देख सकते हो जो इसके अंदर मिल जाता है। तो ये आपका हो गया इंस्टॉलेशन कंप्लीट। अब बात करते हैं गेम के बारे में। तो गेम के अंदर आपका जो ग्राफिक इसके अंदर मिलने वाला वो मिलेगा करीब यहाँ पे स्मूथ पे मीडियम, बैलेंस पे मीडियम, एचडी का सपोर्ट नहीं है इसके अंदर में। और हम यहाँ पे स्मूथ एंड मीडियम पे खेलने वाले और बात करूँ यहाँ पे गेमिंग को लेकर के, तो गेमिंग में यस आपको दिक्कत होने वाली है काफ़ी, क्योंकि यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा लैग है। ऐसे नॉर्मल भी आप चलते हो, जैसे कि नॉर्मल किसी से फाइट भी नहीं लेते तो भी आपको लैग जो है फील होने वाला है। फाइट लेने पे तो फिलहाल आपको काफ़ी ज़्यादा ही दिक्कत होता है, क्लोजर में तो और भी ज़्यादा दिक्कत होगा। यानी कि गेमिंग अभी आपको अच्छी इसके अंदर नहीं मिलती है। और काफ़ी सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता दी हूँ क्या कुछ जो है इसके अंदर आपका Bugs मिलता है क्या नहीं। बाकी एक डिस्क्रिप्शन पे भी आपको आज इस वीडियो पे जो है देने वाला हूँ। बीच बीच में इस तरह अगर टाइम मिल गया सारी चीज़ें चेक करके आपको जो है डिस्क्रिप्शन पे भी प्रोवाइड कर दिया करूँगा, अगर कोशिश करूँगा। काफ़ी लोग बोलते हैं, काफ़ी लोग जो है बाहर से आते हैं, लैंग्वेज जैसे कि समझते नहीं है, तब उनको समझ में नहीं आता क्या Bugs बताएँ क्या नहीं, तो उनके लिए एक तरीके से Bugs जो है पता चल जाएगा। बाकी फीचर तो क्या कुछ है वो समझ जाएंगे वीडियो में। तब यहाँ पे जो है उस तरीके से मैं ज़्यादातर कोशिश करूँगा कि दे दिया करूँ डिस्क्रिप्शन पे Bugs कौन कौन से मिलते हैं, कौन कौन सी चीज़ें मेन मेन जो है वर्किंग है इसके अंदर में, जो काफ़ी लोग पूछते हैं, तो इसके अंदर भी दे दूँगा। बाकी जैसे कि आपको अब बताया कि इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स है, तो अब आप यहाँ पे अगर वीडियो पूरी देखें तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो बस यही सारी चीज़ें आज की वीडियो के अंदर में। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.